नमस्कार दोस्तों मैं विनोध टच लाइफ ब्यूटी चैनल में एक बार फिर आप सब का स्वागत करता हूँ आजकल सेक्स की समस्या ज्यादातर नौजवानों में देखने को मिलती है इस समस्या से छुटकर आप पाने के लिए नवयों के त्रह त्रह के नुसके आजमाते हैं यह समस्या आजकल एनिमिट अनहल्डी बोजन के कारण पुर्सों में कमजोरी की समस्या आजकल एक आम बात है नपन सुकता दातु आदी ऐसे रोग हैं जो इसके कारण बनते हैं जो कि वेभाईक जीवन के लिए बहुत ही परभावित करते हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कुछ बेदी सरल उपाए जिसे अपना कर आप अपने सेक्स समंदी समस्या को छुटकर आप पास सकते हैं और दोस्तों भी तक आपने हमारे चैनल टच लाइब व्यूटी को सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब करें और साथ में दबाए इस बेल आइकन को ताकि आने वाले वीडियो को नेटिफिकेशन आपको मिलता रहे आवला अगर आपको सेक्स समंदी समस्या है तो इसके लिए आवला काफी गुनकारी होता है आवले के रसके में एक छोटी चमचे सुखे आवले चोरण का तथा एक सुध सहद की चमच मिलाकर दिन में दो बार शेवन करें इसके इस्तमाल से आपकी सेक्स सक्ति दीरे दीरे बढ़ने लगेगी इस परकार यह समस्या में आवला काफी फाइदे मन्द होता है हल्दी अगर आपका विर्या अधिक पतला हो गया है तो इसके लिए एक चमच सहद में एक चमच हल्दी पाउडर में लाकर रो जाना इसका सुबह से हम शेवन करें इसका निमेत रूप से इस्तमाल करने से आपको सम्भोग की सक्ति काफी बढ़ जाएगी बर्गद सुर्यास से पहले बर्गद के पेड़ से उसके पत्ते तोड़ कर उसमें से निकलने वारे दूद की दस से पंदरा बूंदे पता से पर रख कर खाएगी इसका प्रयोग से आपके विर्या भी बनेगा और सेक्स सक्ति भी बढ़ जाएगी एक चमच च्रीफला चूर्ण को रात को सोते समय पाँच मुनका के साथ खाएगी यह चूर्ण आपके पेट के सब इरोगए सोपन दोस्त था विर्या सिगर गिरने आदी की समस्या को दूर कर देगा तो इस परकार से आप कुछ ग्रेलूप आया अपना कर अपनी सेक्स सबंदी समस्याओं से चुटकर आप पा सकते हैं उमिद करते हैं दोस्तों मेरे द्वारा दीगी यह जानकर आपको पसंद आई है अगर पसंद आई है तो कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और साथ में वीडियो को वेट्सप फेस्बूक और ट्विटर पर अपने दोस्त और फैमिली के साथ सेयर करें तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो मेरे जानकर के साथ स्वस्त रहे मस्त रहे जैहिन दोस्तों